Hello everyone, welcome back to my channel. So friends, आज हम शेयर करेंगे Naira style umbrella cut kurti, जिसके साइड में इस तरह से स्लिट्स बनाए हैं और नेक में ये ब्यूटीफुल सा पैटर्न बनाया है। सो गाइज़, ये वीडियो एक रिक्वेस्ट पर बनी हुई वीडियो पर रिक्वेस्टेड वीडियो है, यानी कुछ दिन पहले मैंने नायरा स्टाइल गैदर कुर्ती की वीडियो पोस्ट की थी। सो, उस वीडियो को आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया और बहुत ज़्यादा पसंद किया। एंड उस वीडियो को पोस्ट करने के बाद मुझे काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि ये सेम पैटर्न आप अम्ब्रेला शेप में बनाइए, यानी कुछ लोगों को चुन वाली यानी गैदर्स वाली कुर्तियाँ पसंद नहीं होती तो उनको अम्ब्रेला शेप में कुर्तियाँ अच्छी लगती हैं। सो उसी के रिगार्डिंग मुझे बहुत ही ज़्यादा डीएम रिसीव हो रहे थे, मैसेजेस आ रहे थे। सो आज की वीडियो भी ये एक हाईली रिक्वेस्टेड वीडियो होगी। सो इस वीडियो को अच्छे से समझने के लिए एंड तक ज़रूर देखें, कहीं भी स्किप ना करें। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबा दें। अब देखिए, इस कुर्ते का जो मेजरमेंट है वो आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये मेरा मेजरमेंट है। इसी तरह से आप किसी भी साइज़ की ये कुर्ती बना सकते हैं ये फार्मूला यूज़ करके। एंड ये कुर्ती बनाने के लिए हमें तीन मीटर फैब्रिक की ज़रूरत पड़ेगी और लगभग दस मीटर लेस की ज़रूरत पड़ेगी। अब मैं आपको अपने फैब्रिक की लेंथ और विड्थ दिखा देती हूँ। मेरे पास जो फैब्रिक है वो दो मीटर से थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक है। मैंने दो मीटर क्यों लिया है वो मैं आपको अभी बता देती हूँ। पहले मैं आपको इसकी लेंथ दिखा देती हूँ। सो ये मेरा किनारे वाली साइड से डबल फोल्ड करने के बाद 41 इंच है, यानी दो मीटर से तीन चार इंच एक्स्ट्रा है। अब देखिए, दो मीटर मैंने इसलिए लिया है क्योंकि मेरे फैब्रिक की जो चौड़ाई है यानी अरज़ है वो साठ इंच का है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर सिर्फ दो मीटर लिया है। अगर आप नॉर्मल फैब्रिक के साथ बना रहे हैं जिसका अरज़ फोर्टी या फोर्टी फोर है तो आपको तीन से साढ़े तीन मीटर फैब्रिक लेना होगा। इसके बाद देखिए, मैंने फैब्रिक को किनारे वाली साइड से पहले डबल फोल्ड किया है एंड इसको हमने इस तरह से ट्रायंगल शेप में फोर फोल्ड कर लेंगे। तो ये हमने डायगनली इस तरह से फोल्ड कर लिया है। ये हमारी ओपन साइड है, यहाँ पर हमारी फोर लेयर है और ये वाली साइड हमारी फोल्डेड साइड है। इसके बाद हमने इस कॉर्नर से अपनी कमर की मार्किंग करनी है, तो कमर का फोर्थ पार्ट प्लस एक इंच। सो मैं यहाँ पर थर्टी टू इंच के लिए बना रही हूँ। सो यहाँ पर आठ इंच पर हम मैंने एक इंच प्लस कर लिया है। नाइन इंच पर मैंने मार्क करके अब यहाँ से जितनी भी लेंथ आती है उसको पीछे की तरफ फॉलो करते हुए कर्व शेप में मार्किंग कर लेंगे एंड इसको चेक कर लेंगे। तो देखिए ये नाइन इंच है। इसके बाद इसको अच्छे से डार्क कर लेंगे। अब हमने इस वाले मार्क पर अपने टॉप पार्ट की रेडी लेंथ रखनी है, तो मैं 16 इंच टॉप पार्ट की रेडी लेंथ रखूँगी। तो 16 इंच रखने के बाद यहाँ से हमने कुर्ती की रेडी लेंथ लेनी है जो है 45 इंच। सो ये हमारे घेरे की लेंथ होगी। इसके बाद इंच टेप को हम ऊपर की तरफ कॉर्नर पर रखेंगे और यहाँ जो भी लेंथ आई है उसको नीचे की तरफ से इंच टेप को आगे की तरफ घुमाते हुए मार्क करते जाएंगे। तो 45 इंच के अराउंड हमारी ये टोटल लेंथ होगी।
सो इस तरह से हमने पहले डॉट डॉट करके मार्क मार्किंग करनी है। इसके बाद हमने इस मार्किंग को अच्छे से डार्क कर लेना है। इसके बाद हमने कमर की साइड से हाफ इंच फैब्रिक छोड़ते हुए कट करना है और यहाँ सेंटर में नॉचेज लगाने हैं। इसके बाद हम यहाँ से नीचे से घेरा कट कर लेंगे और साइड से जो अनइक्वल फैब्रिक है इसको सीधा कट कर देंगे। सो लीजिए हमारा ये घेरा कट हो चुका है। इसके बाद अब आगे की तरफ ये देखिए ये हमारा फैब्रिक बचा है, इसमें से हमारा टॉप पार्ट, स्लीव और बाकी खर्चा आराम से आ जाएगा। तो पहले मैं टॉप पार्ट निकाल लेती हूँ। टॉप पार्ट की लेंथ और विड्थ के हिसाब से फैब्रिक को फोर फोल्ड कर लिया है। चौड़ाई इसकी मैंने 12 इंच ली है, 10 इंच पर इसका बस्ट बनेगा, 2 इंच इसका मार्जिन आ जाएगा। अब बात करते हैं इसकी लेंथ की, तो टॉप पार्ट की जितनी भी रेडी लेंथ है नॉर्मल, उससे डेढ़ से दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। यानी टॉप पार्ट हमने थोड़ा सा लेंथ में बढ़ाना है क्योंकि इसकी जो स्लिट्स हैं वो कमर पर बनेंगे, तो कमर की वजह से हमने टॉप पार्ट की लेंथ को बढ़ाना है ताकि हमारा जो कमर वाला पार्ट है वो ना दिखे। इसके बाद यहाँ से भी हमने सीधा मार्क करके इसको कट करके निकाल लेना है। सो इस तरह से हमारा टॉप पार्ट निकल गया है। अब यहाँ से हमने बाकी फैब्रिक को भी इस तरह से डिवाइड कर लिया है। ये देखिए ये टॉप पार्ट है और ये हमारी स्लीव है और ये हमारा नेक का पैटर्न है जिसका हमने फैब्रिक निकाला है। बचे हुए फैब्रिक से हम डोरी और नेक का स्ट्रिप निकालेंगे। स्लीव की लेंथ लगभग 18 इंच ली है। आर्म होल की विड्थ मैंने 10 इंच पर बनाई है और स्लीव की मोरी मैंने 6 इंच ली है। इसके बाद ये हमारा देखिए टॉप पार्ट है, इसकी चौड़ाई मैंने 12 इंच ली है और लेंथ मैंने इसकी साढ़े सत्रह इंच ली है। अब देखिए ये हमारा नेक का पैटर्न है, इसकी लंबाई चौड़ाई मैं आपको बाद में दिखाऊंगी, फ़िलहाल मैं आपको फैब्रिक दिखा रही हूँ। और बचा हुआ जो फैब्रिक है वो हम नेक और डोरी बनाएंगे। अब यहाँ से हम अपने शोल्डर का हाफ लेंगे जो है सेवन इंच। इसके बाद नेक की विड्थ मैं सवा तीन इंच या साढ़े तीन इंच ले लूँगी। सो नेक की विड्थ पर मार्क करेंगे। अब कंधे की साइड से हाफ इंच पर मार्क करके इस तरह से इंची टेप को तिरछा करके मार्क कर देंगे। इसके बाद हमने यहाँ इंची टेप रखना है और नीचे की तरफ सेवन इंच की लेंथ पर इस तरह सीधा मार्क करेंगे और इस मार्क को ऊपर मिला देंगे, तो ये हमारा आर्म होल होगा। अब यहाँ से हम अपना बस्ट का फुट पार्ट मार्क करेंगे जो है टेन इंच। इसके बाद हमने कमर की विड्थ लेनी है, तो कमर की जो विड्थ है वो आठ इंच है। अब दोनों पॉइंट को हम इस तरह से लाइन अप कर देंगे और आगे की तरफ से दो इंच हम मार्जिन ले लेंगे। इसके बाद मार्जिन पर एक इंच ऊपर की तरफ मार्क करेंगे और इस मार्क को पीछे की तरफ गोलाई देते हुए मिला देंगे। इससे हमारी कुर्ती के साइड के कॉर्नर नहीं लटकेंगे। अब हमने फ्री हैंड से बैक आर्म होल की मार्किंग करनी है और हाफ से पौन इंच अंदर की तरफ फ्रंट आर्म होल की मार्किंग करनी है। तो लीजिए मार्किंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद हमने कंधी डाउन करते हुए सबसे पहले बैक आर्म होल की कटिंग करनी है और आगे का मार्जिन भी लेते हुए हमने ये कटिंग कर लेनी है। सो इस तरह से कटिंग हमारी हो चुकी है। अब देखिए जो हमारे फिटिंग वाले मार्क हैं इन पर मैं नॉचेस लगा रही हूँ। सिलाई करते हुए ये बहुत हेल्पफुल होते हैं।
अब देखिए घेरे में से जो हमारा फैब्रिक बचा था ये कॉर्नर वाला, इसको मैं फोर फोल्ड कर लूँगी इस तरह से और इसके नेक की स्ट्रिप कट करूँगी। सो यहाँ से नेक की विड्थ मैं सवा तीन इंच ले रही हूँ और जो हमारा बैक नेक है उसकी जो लेंथ है वो मैं साढ़े पाँच इंच लूँगी और फ्रंट नेक की लेंथ में साढ़े छः इंच लूँगी। और नीचे से भी मैं सवा तीन इंच पर मार्क करके यहाँ पर दो बॉक्स बना लूँगी इस तरह से एंड इन बॉक्स में नेक की शेप दे दूँगी। नेक की लेंथ, विड्थ और शेप आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अब सबसे पहले हम अपना बैक नेक कट करेंगे। इसके बाद हम इसमें से एक लेयर निकाल लेंगे जो हमारे बैक नेक की स्ट्रिप बनेगी इस तरह से, और इसकी जो चौड़ाई है वो डेढ़ से दो इंच ले लेंगे। इसके बाद इसमें से एक टॉप पार्ट भी निकाल देंगे। ये हमारा बैक नेक और ये टॉप पार्ट है। अब इस वाले को हमने दोबारा से सेट करके रखना है और इसकी स्ट्रिप को भी। अब नेक की गहराई ले लेंगे और आर्म होल की भी एक्स्ट्रा कटिंग कर देंगे। एंड जो नेक की स्ट्रिप है इसकी भी चौड़ाई डेढ़ से दो इंच ले लेंगे। तो सिंपली ये नेक मैं स्ट्रिप पे बना रही हूँ, आप चाहें तो इसको बुकरम पे भी बना सकते हैं। तो लीजिए ये आर्म होल की एक्स्ट्रा कटिंग हो गई है। अब ये हमारा फ्रंट का टॉप पार्ट बनेगा। सो नेक की स्ट्रिप को हमने अपने टॉप पार्ट की राइट साइड में इस तरह से रखना है। एक पैर की सिलाई लगाकर यहाँ से छोटे छोटे नॉचेस लगाएंगे। इसके बाद इस पट्टी को हाफ में फोल्ड कर लेंगे एंड इस पट्टी को बाद में हम अंदर की तरफ पूरी तरह से फोल्ड करके एक सिलाई लगा देंगे। अब देखिए ये नेक के पैटर्न की लेंथ बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ जॉइंट लगा लिया है। आप चाहे तो यहाँ पर दो पीस एक बराबर ले सकते हैं। इसकी लेंथ मैंने साढ़े सोलह इंच ली है। टॉप पार्ट की लेंथ हमने साढ़े सत्रह इंच पर कट की थी, तो उससे एक इंच हमने नेक के पैटर्न के लिए लेंथ लेनी है डबल फोल्ड करके। तो साढ़े सोलह इंच की इसकी लेंथ है और जो इसकी विड्थ है वो मैंने नाइन इंच ली है। दोनों तरफ से हाफ इंच सिल जाएगा तो ये एट इंच की विड्थ पर तैयार होगा। अभी देखिए ये डबल फोल्ड है, इसके बाद मैं इसको फोर फोल्ड कर लूँगी। तो मिडिल में से इसको फोल्ड कर लेना है एंड अब हमने अपना नेक की विड्थ लेनी है। तो नेक की विड्थ इसकी मैं सवा तीन इंच ले रही हूँ। जो हमारा टॉप पार्ट का नेक था वो मैंने पौने तीन इंच पर कट किया था, तो ये आधा इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ एंड इसकी जो लेंथ है वो साढ़े तीन इंच ले रही हूँ। इसके बाद नीचे से भी सवा तीन इंच पर मार्क करके एक बॉक्स बना लेंगे और यहाँ पर बोट नेक की शेप दे देंगे। इसके बाद हमने इस शेप पर इसकी कटिंग कर लेनी है और ऊपर से जो हमारा फैब्रिक अनइक्वल है इसको साइड से और ऊपर से थोड़ा सा कट करके सीधा कर देंगे। तो लीजिए पैटर्न हमारा कट हो चुका है। अब देखिए नीचे की तरफ से ये फोल्ड वाली साइड है, इसको भी मैं कट करके अलग कर दूंगी। तो इस तरह से आप इसके लिए दो पीस भी ले सकते हैं। अब हमने देखिए इसकी स्टिचिंग करनी है, उसके लिए दोनों की सीधी तरफ अंदर रहेगी और रॉन्ग साइड बाहर की तरफ। सो एक साइड से हमने सिलना स्टार्ट करना है। यहाँ से मैं हाफ इंच का दबाव ले रही हूँ तो हाफ इंच का दबाव लेते हुए हमने ऊपर तक सीधा सिलना है। सीधा सिलने के बाद इसको टर्न करना है यहाँ से। इसके बाद देखिए यहाँ पर मैंने दो डोरियाँ टाजल्स के साथ बना ली हैं। इनकी लेंथ 15 से 20 इंच ले लेंगे। अब इस डोरी को हमने देखिए इस तरह से यहाँ अंदर की तरफ रखना है। तो सीधा करके डोरी को रखेंगे और यहाँ से लगभग आधा इंच सिलेंगे। एक पैर का दबाव छोड़ते हुए रुकेंगे। अब यहाँ से नेक की गोलाई लेंगे। सो इसमें हमारी डोरी नहीं सिलनी चाहिए, सिर्फ डोरी हमने ऊपर की साइड से सिलनी है। तो नेक की गोलाई कवर करते हुए हमने इस साइड में आना है। इसके बाद यहाँ से टर्न करेंगे और अब दूसरी वाली डोरी लेकर हमने यहाँ से बिल्कुल उसी तरह से अंदर की तरफ रखनी है। सो ये डोरी का जो सिरा है वो ऊपर की तरफ सिलेगा, साइडों से नहीं। अब इस डोरी को अंदर कर देंगे और ये वाली सिलाई को हाफ इंच का दबाव लेते हुए नीचे तक कंप्लीट कर देंगे। इसके बाद हमने इसके नेक में छोटे छोटे कट लगाने हैं। सो ये कट हमने ध्यान से लगाने हैं। जो सिलाई वाला पार्ट है उसको थोड़ा सा अवॉइड करना है, यानी सिलाई पर ये कट नहीं लगना चाहिए। इसके बाद दोनों डोरियों को इस तरह से पकड़ते हुए बाहर की तरफ खींचेंगे। सो ये जो हमारा पैटर्न है सीधी तरफ टर्न हो जाएगा इस तरह से। अब हमने इस पर सिलाई लगानी है, तो यहाँ से ये जो साइड है इसको अच्छे से सेट करते हुए पकड़ेंगे और किनारे पर सिलाई लगाएंगे। आप चाहे तो इस पर आयरन भी कर सकते हैं। अब इसको तीनों तरफ से इस तरह से एक एक किनारे पर सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद अब हमने इसके लेस लगानी है। सो ये जो लेस है उसको हमने इसके साइड से लगाना स्टार्ट करना है इस तरह से। सो पहले सीधा लगाएंगे लेस को। अब यहाँ लाकर मैं लेस को कट कर दूँगी इस तरह से। अब इस सिलाई को हम सीधा कर देंगे। अब यहाँ से सिलाई को टर्न करेंगे और यहाँ से अपनी लेस रखकर सेट करेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से हम कट करके अगर लेस को लगाएंगे तो शेप हमारी अच्छे से आएगी और फोल्ड करने में जो हमारी लेस का वो जॉइंट होगा वो भी नहीं आएगा। सो बस इस लेस को हमने सीधा करके इस तरह से लगाना है। अब यहाँ भी मैं लेस को कट कर दूँगी एंड इसके बाद यहाँ से सिलाई को टर्न करेंगे और इस लेस को यहाँ सेट करके नीचे तक लगा देंगे। सो गाइज़ इसी के साथ जो हमारा पैटर्न है वो बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। अब हमने इसको अपने टॉप पार्ट से अटैच करना है। सो उसके लिए मैं आपको दिखा देती हूँ। टॉप पार्ट का जो नेक है वो मैंने रेडी कर लिया है। नेक पर स्ट्रिप लगाकर इस स्ट्रिप को मैंने रॉन्ग साइड में टर्न कर लिया है। तो ये हमारी टॉप पार्ट की फ्रंट वाली यानी सामने वाली साइड है। अब इसके सेंटर में मार्क करेंगे और इस मार्क पर हम अपने पैटर्न का सेंटर रखेंगे इस तरह से और यहाँ से हाफ इंच का दबाव लेकर एक सिलाई कर देंगे। तो ये हमने कमर की साइड से इन दोनों को जॉइंट कर देना है। इसके बाद हमने बैक वाला नेक में भी स्ट्रिप लगाकर इस तरह से रेडी कर लिया है। अब हमने दोनों की कंधियाँ जॉइंट करनी है। दोनों की राइट साइड अंदर की तरफ रहेगी इस तरह से।
इसके बाद हमने कंधी की साइड से देखिए बैक नेक की जो पट्टी है वो फ्रंट में इस तरह से ओवरलैप करेंगे और यहाँ से हाफ इंच का दबाव लेकर सिलाई को अच्छे से पक्का कर देंगे और इसी तरह से हम दूसरी वाली कंधी भी ज्वाइन कर देंगे। तो कंधियाँ ज्वाइन करने के बाद हमने इसकी फ़िटिंग लगा लेनी है। सो फिटिंग लगाने के लिए देखिए जो मैंने कटिंग के टाइम नॉचेज़ लगाए थे यहीं से मैं सिलाई करना स्टार्ट करूँगी और कमर की साइड जो नॉचेज़ है इसको आमने सामने रखते हुए इस तरह से यहाँ लाकर सिलाई कंप्लीट कर दूँगी। तो इस तरह से हमने मार्किंग भी नहीं की है और हमारी फ़िटिंग भी लग गई है। अब सेम इसी तरह से मैं दूसरी साइड में भी फ़िटिंग लगा लूँगी। फिटिंग लगाने के बाद देखिए स्लीव की मोरी फोल्ड करके मैंने किनारे पर सिलाई लगा लिया है और स्लीव की भी फिटिंग कर ली है। इसके बाद दोनों स्लीव को हमने जॉइंट कर देना है। इस तरह से हमारा टॉप पार्ट रेडी हो गया है। अब हमने घेरा लगाना है। सो ये हमारा घेरा, ये दो पार्ट है, एक मैं हटा देती हूँ और ये जो एक पार्ट है इसको मैं आपको बताती हूँ किस तरह से लगाना है। तो देखिए सेंटर से सेंटर मिलाते हुए दोनों साइड में हमारा लगभग एक इंच फैब्रिक एक्स्ट्रा निकल रहा है। तो इस एक इंच फैब्रिक को हमने हाफ इंच डबल फोल्ड करके सिलना है। सो यही हमारे स्लिट्स बनेंगे। अब यहाँ से आधा इंच फैब्रिक हम डबल फोल्ड करके सिलाई करेंगे। इसके बाद यहाँ से घेरा फोल्ड करेंगे और इस साइड से भी हाफ इंच फोल्ड कर देंगे। तो देखिए यहाँ हमारा एक इंच फैब्रिक एक्स्ट्रा था, तो एक इंच फैब्रिक को हमने पूरी तरह से अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है, यानी आधा इंच को हम डबल फोल्ड कर देंगे तो एक इंच हमारा ख़त्म हो जाएगा। अब घेरे को भी हमने क्वार्टर इंच फोल्ड करना होगा। सो एक ही सिलाई के साथ हम घेरा भी फोल्ड करेंगे, यानी चाक फोल्ड करते हुए हमने घेरा फोल्ड करना होगा। एंड ये घेरा फोल्ड करने के बाद जो दूसरा चाक है यहाँ से इसको फोल्ड करना होगा। सो इस तरह से दोनों पार्ट को हमने घेरा और इसके जो स्लिट्स हैं वो फोल्ड कर लेने हैं। अब हमने इसके ऊपर लेस लगानी है, तो ये साइड के जो हमारे स्लिट्स हैं यहाँ से लगाना स्टार्ट करेंगे और एक सिलाई के साथ ये लेस लग जाएगी। अब नीचे जाने के बाद हमने लेस को कट कर देना है, यानी स्लिट्स जहाँ हमारा ख़त्म होगा। इसके बाद मैं घेरे में भी लगा रही हूँ, तो यहाँ से फिर से हमने मशीन को टर्न करना है और लेस को यहाँ सेट करते हुए सिलाई करना स्टार्ट करना है, यानी घेरे में भी हम लेस लगा लेंगे और जो दूसरा स्लिट्स है उसमें भी हम बिल्कुल इसी तरह से लेस लगा लेंगे। तो देखिए दोनों घेरे में हमने बिल्कुल इसी तरह से ये लेस लगा ली है। अब घेरे को हमने टॉप पार्ट से कैसे जॉइंट करना है, देखिए दोनों की राइट साइड अंदर की तरफ रहेगी और यहाँ से हमने घेरा लगाना स्टार्ट करना है। इसके बाद दूसरा घेरा बैक साइड में इस तरह से आएगा। तो चलिए मैं आपको मशीन पर लगा कर दिखाती हूँ। तो अब ये हमारा सेंटर है टॉप पार्ट का जो हमने मार्क किया है, इसके ऊपर हम अपने घेरे का सेंटर रखेंगे इस तरह से, यहाँ से बराबर मिलाकर रखेंगे। इसके बाद यहाँ से चेक करेंगे सो ये साइड वाली जो फिटिंग है जस्ट यहाँ पर हमारा ये घेरा आएगा, यानी जहाँ स्लिट्स बनेंगे वहीं पर घेरा आएगा। अब हाफ इंच का दबाव लेकर हमने इसको सीधा सिलना है और सेंटर के सामने सेंटर रहेगा। एंड एक चीज़ और ध्यान रखनी है, जो ऊपर वाला घेरा है उसको खींचेंगे नहीं, यानी इसकी जो कटिंग है वो गोलाई में है। अगर थोड़ा सा भी हम इसको खींचेंगे तो हमारा घेरा बढ़ जाएगा। और इस चीज़ का भी ध्यान रखना है, जो इसकी फ़िटिंग है घेरे की, यानी घेरे की गोलाई और कमर की फ़िटिंग टॉप पार्ट की, वो दोनों को बराबर रखना है। इसके बाद देखिए अंदर वाला जो हमारा मार्जिन है उसको तिकोना करके इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और यहाँ लाकर सिलाई पक्का करेंगे। अब दूसरा वाला घेरा भी हमने यहीं से लगाना स्टार्ट करना होगा। सो जस्ट इसके बराबर से हमने घेरा सेट करना है और बिल्कुल उसी तरह से हम इसको भी सिलेंगे। अब यहाँ लाकर हमने सिलाई को अच्छे से लॉक कर देना है। सो इसी के साथ जो हमारा घेरा है टॉप पार्ट से जॉइंट हो चुका है। सो इसके स्लिट्स जो हैं वो आप देख सकते हैं, जहाँ हमारे टॉप पार्ट की फिटिंग है जस्ट उसके सामने ये दोनों स्लिट्स आएंगे इस तरह से। इसके बाद देखिए जो हमारा नेक का पैटर्न है उसमें हमारी थोड़ी सी जो बची हुई लेस है इसके ये फ्लावर मैं अलग अलग कट कर लूँगी और इन फ्लावर को यहाँ सेट करते हुए हैंड स्टिच या फिर मशीन के साथ में इनको लगा दूँगी। तो इसी के साथ हमारी कुर्ती रेडी हो जाएगी। और इस कुर्ती के साथ मैंने Afghani Salwar बनाई है जिसका वीडियो मैं अपने दूसरे चैनल पर पोस्ट कर चुकी हूँ। लिंक आपको इस वीडियो के पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो गाइज़ यहाँ देख सकते हैं आप कुर्ती का जो कमर वाला साइड है जहाँ पर स्लिट्स हैं। सो ये High slits kurti है, इसलिए हमने इसके टॉप पार्ट की लेंथ ज़्यादा रखी थी। अब कमर वाला पार्ट हमारा बिल्कुल नहीं दिख रहा क्योंकि यहाँ तक हमारा बॉटम यानी शलवार प्लाजो भी आ जाता है। सो इस तरह से ये हमारे ब्यूटीफुल सी कुर्ती रेडी हुई है जिसकी शलवार का वीडियो आपको यहाँ एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। और अगर आपने अभी तक ये वीडियो लाइक नहीं की है, भूल गए हैं, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें।